हार्दिक अभिनंदन व्यूअर्स आपके अपने चैनल स्टॉक Spark Traders में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं LIC IPO के बारे में, जो कि आज हमें 8 परसेंट के डिस्काउंट प्राइस पर लिस्ट होता नज़र आया और उसके बाद एक रेंज में ट्रेड करता नज़र आ रहा है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस स्टॉक के सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स और अब इसमें आगे क्या करें, लॉस बुक करें या अभी होल्ड करें, कैसा परफॉर्म करता नज़र आएगा स्टॉक हमें आने वाले दिनों में, और जो फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं वो कर सकते हैं या नहीं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और ऐसी और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए पहले बात करें लिस्टिंग की, तो ये आईपीओ हमें 8% के डिस्काउंट पर एट सेवेंटी टू रुपीज़ के प्राइस पर लिस्ट होता नज़र आया और 860 का लो बनाने के बाद 918 रुपीज़ तक का हाई बनता दिखा। हमें अभी 900 रुपीज़ के लेवल के पास एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रही है, क्योंकि ये आईपीओ डिस्काउंटेड प्राइस पर लिस्ट हुआ है। तो रिटेल इन्वेस्टर्स और पॉलिसी होल्डर्स जिनको ये डिस्काउंटेड प्राइस पर मिला था, उनके द्वारा अपने बाइंग प्राइस पर सेलिंग देखने को हमें मिल रही है। बात करें रेजिस्टेंस लेवल्स की, तो हमें 905 रुपीज़ का पहला लेवल और 950 रुपीज़ का लेवल पर स्टॉक बड़ा रेजिस्टेंस फेस करता नज़र आ सकता है। और सपोर्ट लेवल की बात करें तो 841 रुपीज़ का पहला सपोर्ट और 790 रुपीज़ का दूसरा सपोर्ट लेवल हम इस स्टॉक के लिए मानकर चल सकते हैं, जिसके नीचे हमें ये स्टॉक जाता नज़र नहीं आएगा। तो इन्वेस्टर्स जिन्हें ये आईपीओ अलॉट हुआ है, अगर तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं तो वो इसे होल्ड करके चलें, क्योंकि ये एक बहुत ही प्रॉफिटेबल और बढ़िया कंपनी है, जिसके चलते बढ़िया डिविडेंड पे आउट कंपनी देती नज़र आएगी। लॉन्ग टर्म में ये कंपनी कितना बढ़िया परफॉर्म करेगी उस बात में बिल्कुल भी डाउट नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स इस पे अभी नज़र रखें। अगर मार्केट में वीकनेस देखने को मिलती है तो इस स्टॉक में प्रेशर बनता नज़र आ सकता है। तो सपोर्ट लेवल्स जो हमें बताए हैं उस पर नज़र बिल्कुल बना के रखें। हम आपको बताना चाहेंगे कि आप हमारा फ्री व्हाट्सएप ग्रुप या Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें daily free cash equity calls मिलती हैं, जो कि हमारी रिसर्च टीम द्वारा प्रोवाइड की जाती हैं, और इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। चलिए बात करें लॉन्ग टर्म के लिए फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने की। जो सोच रहे हैं या जिन्होंने अप्लाई किया था लेकिन अलॉटमेंट नहीं मिला, तो उनके लिए ये एक बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है, क्योंकि ये ऑलरेडी हमें आईपीओ प्राइस से भी नीचे के प्राइस पर मिल रहा है। लेकिन अपनी इन्वेस्टमेंट अमाउंट को थ्री टू फोर पार्ट्स में डिवाइड करके हर डिप में इसे बाय करने की कोशिश करें और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बाइंग इस स्टॉक में अभी ना करें। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट्स के साथ।